नमस्कार दोस्तों मैं इंशुल मैं आप सभी का अपने चैनल टेकिन टार्गेट पर स्वागत करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप सभी की साथ एक बहुती अच्छी जॉब अपॉर्चिर्टी का अपडेट शेयर करने वाला हूँ तो make sure आप इस जॉब अपॉर्चिर्टी में एप्लाई सरूर की जगा इस जॉब अपॉर्चिर्टी की दोस्तों सबसे अच्छी बात यह कि दोस्तों एक वर्क फ्रॉम जॉब अपॉर्चिर्टी होने वाली है यहां दोस्तों freshers as well as experience candidates applicable होने वाले है साथ ही साथ दोस्तों जैसी आप इसमें apply करोगे उसी के बाद दोस्तों आप एक चोटा सा test होने वाला है उसी के basis पर दोस्तों आपको response मिलने वाला है साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने कोई भी graduation degree कर रखिये whether it is BE, BTEC, BSE, BCA, BBA, BCOM कुछ भी कर रखा है आप सभी इसके लिए applicable होने वाले हो दोस्तों अब मैं आप सभी को अपनी laptop screen पर लेकर चलता हूँ और हर एक चीज़ इन detail बताता हूँ उससे पहले मेरी आप सभी से एक request है अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हो और दोस्तों यह लोग दो रोल के लिए हाईरिंग कर रहे है research analyst as well as analyst research तो दोस्तों मेरी एक request है आप इन दौनों में ही apply कीज़ेगा यहाँ दोस्तों work from home इन्होंने mention कर रहा है post it on दोस्तों यहाँ इन्होंने 7th of July यहाँ mention कर रहा है department की बात करता हूं तो दोस्तों operation maximum experience also one year research and development minimum experience zero that is also अगर आप fresh हो तो भी दोस्तों आप इसके लिए apply ज़रू की जगा city good गाओं है वैसे बट दोस्तों यह work from home होने वाला है state हर्याना country दोस्तों यह तो सारी details है जिग्राम के बारे में बात करते हैं तो दोस्तों जिग्राम is a high impact organization that operates in the data asset space तो दोस्तों यह data की company है जो की आपको research basis पर दोस्तों यह लोग काम करते हैं यहाँ दोस्तों आपका काम क्या होने वाला है वो भी मैं दोस्तों आपको दिखा देता हूं यहाँ तो दोस्तों यहाँ क्या किया जाएगा यहाँ दोस्तों आपको कहा जाएगा कि आपको एक data को research करना है अब वो दोस्तों आप data कहीं से भी research करके लाओ बड़ दोस्तों वो data accurate होना चाहिए ability to multitask, prioritize and manage time efficiently, understand needs of the hiring organization or client in order to target research of their benefits advanced speaking and writing skills for effective communication तो दोस्तों आपकी communication skills भी अच्छी होनी चाहिए but mainly दोस्तों आप researching में बहुत अच्छे होने चाहिए हो कि कैसे आप data को research कर रहे हो और कित्रा जादा accurate है जो भी आप data को research कर रहे हो यहां दोस्तों इनोंने सबसें में चाहिए कि 0-1 year of experience in secondary research, strong interpersonal skills and extremely resourceful, proven ability to complete assigned tasks according to the outline scope and timeline दोस्तों आपकी communication skills भी इसमें अच्छी होनी चाहिए graduate from a reputed college or university अब आप करते हैं इसके लिए कैसे apply करना है तो दोस्तों simply scroll down करेंगे यहां दोस्तों ऊपर आ रहा है I am interested पर दोस्तों हम click करेंगे फिर दोस्तों यहां आपको दो चीज़े दिख जाएंगे एक application और side में दोस्तों assessment का option जैसी दोस्तों यहां अपनी सारी की सारी details को फिल करोगे न दोस्तों आप यह वाला tab आपके सामने आ जाएगा फिर दोस्तों आप एक छोटा सा assessment होने वाला है make sure आप वीडियो को बहुत ध्यान चे देखेगा क्योंकि यह important part है यहां दोस्तों आपको एक test है पहला question है as a next chef we'd like you to do a research assignment on the profile of Scott John Morrison Prime Minister of Australia it will give you a chance to better understand what the position entails and showcase your skills birth address street city state court country तो दोस्तों आपको इनकी हर एक्षी detail बतानी है तो दोस्तों आप Google से देख सकते हो और भी कोई अगर आपको search engine अच्छा लगता है तो दोस्तों वो भी आप use कर सकते हो please add the source URL link for the place of birth of the profile assigned to you तो दोस्तों जहां से भी आपने data वो देखा है जहां से भी दोस्तों आपने उस data का research किया है तो दोस्तों उसका आप यह URL भी mention कर सकते हो तो दोस्तों simply यह चीज़ बस यह देख रहे है कि कितनी अच्छी तरीके से कहां-कहां से आप data को research कर रहे हो और क्या-क्या tactics आप लोग यूज़ करने वाले हो second job opportunity है दोस्तों analyst research यह भी दोस्तों almost बिल्कुल सेम है यहां दोस्तों degree mention कर रहे है इस पर ध्यान मत दीज़ेगा दोस्तों अगर आपने कोई भी graduation degree कर रहे है इसमें भी आप applicable हो मेरी एक request इन दौनों में apply कीज़ेगा second job opportunity में दोस्तों simply आप I am interested पर click कीज़ेगा जैसी आप यह पूरी information फिल करकर submit application पर click करोगे दोस्तों यहां आप apply कर दोगे यहां on the spot कोई भी आपका assessment नहीं होने वाला सिर्फ और सिर्फ दोस्तों पहली position के लिए है बट मेरी आप सब इस एक request से दौनों position के लिए दोस्तों आप apply कर दिजे क्योंकि response आपके बाद जरूर आने वाला है और make sure दोस्तों इस job opportunity को share भी जरूर कीजेगा क्योंकि काफ भी सारे student पर already response आ चुका है और यह काफ भी जादा useful work from home job opportunity होने वाली है तो दोस्तों आज के लिए तहीं जल्दी मिलते हैं अपनी नई वीडियो में नए job updates के जाएट, workshops के जाएट, free courses के साथ तो दोस्तों जब तक के लिए धन्यवाद